हेलो गाइस, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बॉल मिल्स एंड पेबल्स, जिसको पेबल्स मिल्स भी कहते हैं और Tumbling मिल्स भी कहते हैं। बॉल मिल्स को ही pebble मिल्स और Tumbling मिल्स कहते हैं, ठीक है। तो अब बात करेंगे कि ये किस प्रिंसिपल पर काम करते हैं। तो ये इनका जो प्रिंसिपल होता है इम्पैक्ट और एट्रिशन प्रिंसिपल पर काम करते हैं। इम्पैक्ट कहने का मतलब जो सडन शॉक देंगे या हाई इम्पैक्ट, यानी अचानक से जैसे हैमरिंग होता है ऐसे मारते हैं किसी चीज़ को, ठीक है। तो ये क्या हो गया, हमारा इम्पैक्ट दे रहे हैं। इम्पैक्ट कहने का मतलब कि over a short duration of time हम रिपीट इसको कर रहे हैं, ऐसे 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 मारेंगे तो ये क्या है, हमारा इम्पैक्ट हो गया। और ये हमारा जो प्रेशर लगेगा काफ़ी हाई प्रेशर से होता है, ठीक। और एट्रिशन मीन्स रबिंग, यानी इस पर रबिंग करके हम उसका क्या करेंगे, साइड रिडक्शन करेंगे। यानी इसमें दोनों होता है, इम्पैक्ट और एट्रिशन दोनों इसमें होता है बॉल मिल्स में। इसका प्रिंसिपल जो होता है इम्पैक्ट और एट्रिशन पर काम करता है। और ये किनके बीच लगता है, तो मूविंग बॉल्स, यानी कि जो बॉल मिल्स में हम बॉल यूज़ करते हैं, ठीक है, उनमें लगता है और मटेरियल के बीच में लगता है। यानी कि दोनों मटेरियल जो है बॉल मिल्स और मटेरियल के बीच में कौन-कौन से स्ट्रेस लगते हैं, इम्पैक्ट और एट्रिशन लगते हैं। तो यही मैंने नोट में लिख दिया है ताकि आप भूले नहीं। Stress in the ball mill, अगर पूछ दे कि हमारा बॉल मिल में कौन सा स्ट्रेस लगता है, तो हमारा आंसर होगा इम्पैक्ट और एट्रिशन। अब बात करेंगे working के बारे में, तो जो हमारा मटेरियल हम उसमें डालने वाले हैं, बॉल मिल्स जो होता है सिलेंड्रिकल शेप का होता है और उसमें हम बॉल फीड करते हैं, ठीक है, बॉल होता है उसमें। और जो मटेरियल हम फीड करते हैं वो कितनी होने चाहिए, यानी कि हमारा सिलेंडर का अगर वॉल्यूम जो हमारा वेसल्स है हंड्रेड परसेंट है, तो हंड्रेड परसेंट में से सिर्फ सिक्सटी परसेंट ही हम क्या करेंगे, मटेरियल को फीड करेंगे, जिसका हमको साइज रिडक्शन करना है, जिसका हमको साइज का छोटा करना है, ठीक है। तो हम उस चीज़ को सिक्सटी परसेंट ही भर सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर भरेंगे तो क्या होगा कि हमारा साइड रिडक्शन जो होगा, साइज़ को हमको छोटा जो करना होगा, ये अफेक्टेड हो जाएगा और प्रॉपर वे में काम नहीं करेगा, ठीक। अब बात करें कि जो डिज़ायर साइज, अगर हमको किसी चीज़ को मतलब एक एग्जैक्ट जो बोलते हैं ना कि जैसे कि यही हमको साइज चाहिए, तो वो साइज किस पर डिपेंड करेंगे। अगर हमको उस चीज़ को निकालना होगा कि भैया हमको ये साइज के चाहिए या फिर इतने बड़े चाहिए, तो ये किस चीज़ पर, किस किस चीज़ पर डिपेंड करेंगे, तो हमारा नंबर्स ऑफ द बॉल, यानी कि अगर हमको इस चीज़ में निकालना होगा, अगर इतना साइज का निकालना होगा तो डिफरेंट नंबर ऑफ बॉल, मान लीजिए कि हम पाँच बॉल्स यूज कर रहे हैं, ठीक। अगर हमको इसका निकालना होगा तो हो सकता है कि चार बॉल हम यूज करें, तो नंबर ऑफ बॉल्स पर हमारा डिज़ायर साइज जो हमको साइज चाहिए, तो नंबर ऑफ बॉल्स पर भी डिपेंड करते हैं कि हाँ हमको इतना बॉल्स यूज करना है इस साइज़ में, इतना बॉल्स यूज करना है इस साइज़ के लिए, ठीक है।
दूसरा होता है कि डिपेंड अपॉन द फ़ीड, यानी कि जो हम उसमें फीड कर रहे हैं, जितने मटेरियल हम फीड कर रहे हैं उस पर भी डिपेंड करता है। तीसरा होता है कि डायमीटर ऑफ the मिल, जो हमारा मिल का डायमीटर है उस पर डिपेंड करता है, यानी कि द नंबर ऑफ मिल्स पर, द नंबर ऑफ बॉल पर डिपेंड करेगा हमारा फीड्स, जो कि मटेरियल पर डिपेंड करेगा। और तीसरा होता है डायमीटर ऑफ द मिल, यानी कि diameter of the cylindrical vessels in which we want to put the materials which has to be the reduce the size. Okay, तो अब बात करते हैं कि इनका स्पीड, स्पीड कैसा रखना होगा, हमारा जो ये सिलेंड्रिकल वेसल्स है इसका स्पीड हमें कैसा रखना होगा, ठीक है। अगर हमारा लो स्पीड रहेगा, अगर हमारा लो स्पीड रहेगा तो ये क्या है, ये पार्टिकल्स हैं हमारे जो हमने फीड कराए हैं, ठीक है। और इन्हीं के बीच में, अ, ये मतलब ये पार्टिकल्स हैं और इसी में कोई कोई है क्या, मान लीजिए ये बॉल हो गया, इसमें बीच में पार्टिकल्स भरे हैं, ये बॉल सब हो गए, ठीक है, ये बॉल्स हो गए, ये बॉल्स हो गए, और इन्हीं के बीच में मान लें कि हम रेड वाला जो है पार्टिकल्स है, ठीक है, हमारा जो फीड है जिनका हमको साइज रिडक्शन करना है, ठीक। तो अब हमारा लो अगर स्पीड रहेगा, हमारा लो स्पीड रहेगा इस मतलब सिलेंड्रिकल वेसल्स का कहे तो ball mill का, तो इसमें ज़्यादा क्या होंगे, एट्रिशन होंगे। क्या होंगे, ज़्यादा एट्रिशन होंगे, यानी कि रबिंग इसमें क्या होंगे, ज़्यादा होंगे। Then impact, यानी इम्पैक्ट, इम्पैक्ट कहने का मतलब ऐसे जो हम मार रहे हैं, जो इन पर बॉल डायरेक्टली गिर रहे हैं मटेरियल पर, जैसे ऊपर से ये बॉल डायरेक्टली, ऊपर से बॉल डायरेक्टली ऐसे गिरेंगे तो ये हो गए इम्पैक्ट। और जैसे इनमें रबिंग हो रहे हैं यानी कि ये एट्रिशन हो गए। तो हमारा जो, अ, स्पीड अगर लो रखेंगे तो इनमें क्या ज़्यादा रहेगा, एट्रिशन ज़्यादा रहेगा और इम्पैक्ट कम होगा, ठीक है। तो ये at the low speed attrition will be greater than, than the, uh, impact stress, okay. अगर हमारा हाई है स्पीड, ठीक है, अगर हमारा हाई है स्पीड तो ये क्या होंगे, इनमें ना ही एट्रिशन रहेंगे और ना ही ये क्या करेंगे, इम्पैक्ट रहेंगे, क्योंकि ये जो मटेरियल है इनके मतलब आउटर बाउंड्री पर जो है ये चले जाएँगे, ठीक है, और इनमें कोई ना ये बॉल गिरेगा इधर, ना ही इनमें कोई एट्रिशन होगा, ये फिक्स ऐसे ही राउंडिंग करते रहेंगे, सिर्फ राउंडिंग करते रहेंगे, यानी कि हमारा कोई ग्राइंडिंग नहीं होगा जब हमारा हाई स्पीड रहेगा। तो वहीं अगर बात करें क्रिटिकल स्पीड की या करेक्ट स्पीड हम बोले तो इनमें क्या होगा, एट्रिशन, एट्रिशन और इम्पैक्ट, इनमें दोनों काम करेंगे। जैसे देखिए हमारा ये बॉल मूव कर रहा है, अब ऊपर से ये गिर रहे हैं, यानी कि ये क्या लग रहा है, इम्पैक्ट यहाँ पर लग रहे हैं, क्या लग रहे हैं, इम्पैक्ट। ऊपर से जो इस पर गिरेंगे, ये मान लीजिए इन्हीं में हमने बताया था, मैंने एक ही साइज का बना दिया है, लेकिन चलिए ये हमारे बॉल्स हो गए, ठीक है। अब ये बॉल्स जो है हमारे इस पर मटेरियल पर गिरेंगे तो ये क्या कर रहे हैं, इम्पैक्ट क्रिएट कर रहे हैं, यानी कि उनको शॉक दे रहे हैं, उनको हाई प्रेशर दे रहे हैं, हाई फोर्स दे रहे हैं, किसके लिए, तोड़ने के लिए, ठीक है। ये जो गिर रहे हैं।
और जो यहाँ पर हो रहा है हमारा, इधर का जो बॉल है ऐसे ऐसे जो मूव कर रहा है, यहाँ पर ये क्या कर रहे हैं, एट्रिशन क्रिएट कर रहे हैं। ये जो मूव कर रहा है ऐसे ऊपर की ओर ऐसे हमारा बॉल, ये जो सिलिंड्रिकल वेसल्स है हमारा ball mill का, ये ऐसे घूम रहा है। अब एट्रिशन जो है ऐसे लग रहे हैं हमारा बॉल्स, और जैसे ही ये ऊपर जा रहे हैं ये क्या हो रहे हैं, ऐसे अचानक से इस पर गिर जा रहे हैं। हमारे जो बॉल्स हैं जैसे ही ऊपर जा रहे हैं, यहाँ जाने के बाद ये अचानक से गिर जा रहे हैं, तो वहाँ पर क्या होंगे, इम्पैक्ट होगा। और ये जो यहाँ पर घर्षण हो रहा है, रबिंग हो रहा है, ये जो है क्या है, एट्रिशन है। तो यहाँ हमारा क्रिटिकल स्पीड में ही हम इसको बॉल मिल्स को यूज करते हैं, ताकि हमारा कम से कम समय लगे और ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो, फाइन प्रोडक्ट हो, ठीक है। तो अब बात करते हैं इनके यूजेस की। For fine, for fine grinding with the particle size five to hundred millimetre और लेस, यानी कि कितने साइज के लिए हम बॉल मिल्स को यूज करते हैं, five to hundred millimetre particle size के लिए हम यूज करते हैं किसका, बॉल मिल्स का, ठीक है। फाइन ग्राइंडिंग यानी कि फाइन ग्राइंडिंग, ये जो ball mill होते हैं ना, इसको फाइन ग्राइंडिंग के लिए भी यूज़ करते हैं। फाइव टू हंड्रेड मिलीमीटर इसमें क्या होगा, हमारा पार्टिकल साइज होगा, ठीक। दूसरा ये है यूज फॉर द हार्ड और एब्रेसिव मटेरियल, यानी कि जो हार्ड मटेरियल रहते हैं, ठीक है, जो हार्ड मटेरियल रहते हैं और एब्रेसिव मटेरियल, एब्रेसिव मीन्स खुरदुरा जो रहते हैं, जो मटेरियल खुरदुरा रहते हैं या फिर हार्ड रहते हैं, उनके लिए हम कौन सा मिल यूज़ करते हैं, ball mill यूज़ करते हैं। तीसरा पॉइंट ये हो गया stainless steel ball are preferred in the production of the ophthalmic and parenteral product, ophthalmic and parenteral product, यानी कि हम स्टेनलेस स्टील जो हमारा इसमें बॉल है, ये जो हमारा बॉल है इसमें, इसमें हम बॉल स्टेनलेस स्टील का यूज़ करेंगे जब हमारा प्रोडक्ट ऑप्थेल्मिक होगा या पेरेंटल प्रोडक्ट होगा, ठीक है। ऑप्थेल्मिक जो कि आई से रिलेटेड जो भी हमको बनाना होता है उसको ऑप्थेल्मिक प्रोडक्ट कहते हैं, और पेरेंटल जैसे इंजेक्शंस वगैरह, इमल्सन, सस्पेंशन, ये सब जो है अगर इनको बनाना होगा तो भी हम क्या करेंगे, स्टेनलेस स्टील यूज़ करेंगे हमारा, ठीक है। उसमें डिफरेंट टाइप्स के मतलब हम पेबल्स भी यूज़ करते हैं, बहुत सारा मतलब ये जो बॉल होता है बहुत मेटल्स का, अलग-अलग मेटल्स का भी होता है ये। तो हम स्टेनलेस स्टील तब यूज़ करेंगे जब हमारा प्रोडक्ट कैसा हो, ऑप्थेल्मिक हो और पेरेंटल प्रोडक्ट हो, ठीक है। Ball mill at the low speed is used for the milling dyes, pigment और इंसेक्टिसाइड। अब हमें जब इंसेक्टिसाइड बना, मतलब जब हमें डाई बनाना होगा या पिगमेंट बनाना होगा या फिर इंसेक्टिसाइड्स बनाने होंगे तो हम कौन सा स्पीड यूज़ करेंगे, लो स्पीड, यानी कि ये वाला स्पीड यूज़ करेंगे, ठीक है, जिसमें एट्रिशन ज़्यादा लगे, इम्पैक्ट कम लगे, ठीक। उस प-, किसके लिए लो स्पीड यूज़ करेंगे, जब हमें डाई बनाना हो, पिगमेंट बनाना हो या फिर इंसेक्टिसाइड्स बनाने हो, ठीक।
अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट है widely used for the production production line for the powder such as cement silicate and fertilizer यानी कि बॉल्स मिल का तब ज़्यादा यूज होता है जब हमें सीमेंट्स बनाने होते हैं फर्टिलाइज़र बनाने होते हैं या फिर सिलिकेट्स बनाने होते हैं। तो ये थे डिफरेंट यूजेज फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ। इनका यूजेस बॉल मिल्स का uses for the fine grinding with the particle size जब हमें particle size five to hundred millimetre चाहिए या उससे कम चाहिए तो हमें क्या यूज़ करना है? बॉल मिल्स यूज करना है। ये किसके लिए यूज होता है? तो हार्ड और एब्रेसिव मटेरियल यानी कि कठोर और खुरदरुआ मटेरियल के लिए यूज होता है। तीसरा पॉइंट ये है कि स्टेनलेस स्टील बॉल यूज जो बॉल होगा वो स्टेनलेस स्टील का यूज़ करेंगे किस किस सेंस में? जब हमारा प्रोडक्ट ऑप्थेल्मिक और पेरेंटल प्रोडक्ट निकालना होगा, ठीक है? स्पीड जो हमारा लो होगा, ये जो लो स्पीड है, ये कब यूज़ करेंगे? जब हमारा डाई बनाना होगा, पिगमेंट बनाना होगा या फिर इंसेक्टिसाइड्स बनाने होंगे, ठीक, क्लियर। अब इनका जो बॉल मिल का ज़्यादातर यूज़ किया जाता है सीमेंट्स बनाने में, फर्टिलाइज़र बनाने में, सिलिकेट्स बनाने में, मतलब वाइडली यूज़ है इनके, ठीक है। अब बात करेंगे इनके advantage के बारे में, ठीक है। तो इन advantage में पहला पॉइंट हमारा ये है very fine powder in product, oh sorry product नहीं है प्रोड्यूस, यानी कि जब हमारा जो अ, मतलब प्रोडक्ट को बहुत फाइन पाउडर में हमें प्रोड्यूस करने होंगे, जो भी हमारा मटेरियल है, अगर मान लीजिए उसको बहुत ही छोटे छोटे फाइन प्रोडक्ट में पाउडर्स फॉर्म में यूज़ करने होंगे या फिर रिडक्शन करने होंगे पाउडर फॉर्म में, तो हम क्या यूज़ करेंगे? बॉल मिल्स का यूज़ करेंगे। ये फाइन पाउडर क्यों प्रोड्यूस होते हैं? क्योंकि इनमें दोनों लग रहे हैं स्ट्रेस, जैसे कि कौन सा एट्रिशन स्ट्रेस लग रहे हैं और इम्पैक्ट स्ट्रेस लग रहे हैं, दोनों के वजह से क्या होता है हमारा फाइन फाइन पाउडर्स जो होते हैं वेरी फाइन पाउडर्स प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कि क्लोज क्लोज्ड होता है so the sterility is possible, यानी कि जो हमारा सिलेंड्रिकल वेसल्स होता है क्या होता है, वो क्लोज्ड वेसल्स होता है जिसमें हम प्रोडक्ट डालते हैं और जिसमें बॉल रहते हैं, वो क्या होता है सिलेंड्रिकल जो वेसल होता है वो क्या होता है क्लोज्ड रहता है, ओपन नहीं रहता है। इस वजह से उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं घुस सकते, जिसके वजह से ये क्या है स्टेरिलिटी प्रोवाइड करता है। थर्ड पॉइंट ये है suitable for both wet and dry grinding, यानी कि अगर हमारा मटेरियल है जो अगर वेट है और ड्राई है तो ये दोनों के लिए भी सूटेबल होता है बॉल्स मिल्स। मटेरियल अगर वेट भी है या फिर ड्राई है तो दोनों के लिए हम बॉल्स मिल्स यूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट ये है कि different shapes of the ball can be used according to the need, यानी कि जैसा हमारा नीड हो, जैसा हमारा नीड हो उस टाइप्स का हम उस शेप का बॉल्स यूज कर सकते हैं। अब कितने टाइप का हम यूज कर सकते हैं, जैसे कि राउंड बॉल्स होते हैं, बॉन्डेड बॉल्स होते हैं, ये स्ट्रक्चर है, क्यूबाइड बॉल्स होते हैं और सिलेंड्रिकल रॉड्स टाइप के भी उसको बॉल्स बोलते हैं, रॉड्स भी हम डाल सकते हैं।
ठीक है, तो ये है डिफरेंट जो है, ये शेप्स ऑफ the ball हैं जो कि हम अपने अकॉर्डिंग टू नीड, जैसा हमें नीड होगा हम यूज कर सकते हैं उस सिलेंड्रिकल वेसल्स में, कहने का मतलब कि बॉल मिल्स में। ओके, अब बात करेंगे disadvantage की। disadvantage में the ball is very noisy, यानी कि बॉल मिल्स जो होते हैं, बॉल मिल्स जो होते हैं ये वेरी नॉइजी होते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर हल्ला गुल्ला शोर वोर होता है। ये जब क्योंकि ये बॉल क्या होते हैं, ये एक दूसरे से टकराते हैं, सिलेंड्रिकल वेसल सिलेंड्रिकल वाल्स पर भी टकराते हैं, तो इससे ज़्यादा ही नॉइज प्रोड्यूस होते हैं। सेकंड पॉइंट ये है कि ball milling is, ball milling is is a slow process, यानी बॉल मिलिंग जो होता है ये क्या होता है, स्लो प्रोसेस होता है। इनमें हम बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, ये प्रोसेस मतलब फाइन प्रोडक्ट जो होता है बनाने में इनमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाते हैं, तो ये हमारे disadvantage है। तीसरा disadvantage है कि soft fibrous material can not be milled by the ball mill, यानी कि सॉफ्ट जो मटेरियल होंगे, ज़्यादा जो सॉफ्ट होंगे उनको हम नहीं यूज कर सकते हैं, क्योंकि उनमें क्या होंगे कि मतलब सॉफ्ट हैं तो क्या होंगे कि वो जिस प्रोडक्ट में हमको चाहिए, जिस साइज़ में चाहिए वो हमारा नहीं बन पाता है उसमें, ठीक है। दूसरा चीज़ है फाइब्रस मटेरियल की अगर बात करें, जैसे फाइब्रस मटेरियल का हम सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, वुड वगैरह जो हो गए, तो उनको भी हम इसमें नहीं मिल कर सकते हैं, यानी कि उनका साइड रिड्यूस नहीं कर सकते हैं, ठीक। तो हमारा तीन disadvantage हो गया, एक हो गया कि बहुत नॉइजी होता है, दूसरा है कि स्लो प्रोसेस होता है, तीसरा ये है कि सॉफ्ट और फाइब्रस मटेरियल को हम नहीं यूज़ कर सकते हैं, नहीं मिल कर सकते हैं, नहीं रिड्यूस कर सकते हैं, किसमें, बॉल्स मिल्स में। इनके वेरिएंट्स, यानी वेरिएंट्स कहने का मतलब कि बॉल मिल्स के इक्वली अदर मिल जो होते हैं उसी जो सेम काम करते हैं, तो ये होते हैं Hardinge mills, Hardinge mills, okay, continuous balls mills और वाइब्रेटिंग मिल्स। ये तीन मिल्स जो होते हैं ये क्या होते हैं, बॉल मिल्स के, या फिर कहें तो Tumbling मिल्स के, या फिर कहें तो पेबल्स मिल्स के, ये वेरिएंट होते हैं, ये तीन जो हैं। तो this is all about the ball mills, pebbles mills और the Tumbling mills. तो बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.